इस फ्रेम में तीन चित्र हैं। पहले चित्र में प्रिया और ज्योति मैडम बात कर रहे हैं। प्रिया कह रही है,
मैडम, लेकिन हमें अपने देश को सुगम्य बनाने की ज़रूरत क्यों है?
मैडम कहती हैं।
बहुत अच्छा प्रश्न है। बच्चों, क्या आपको नहीं लगता कि प्रत्येक व्यक्ति को आत्मनिर्भर और सुरक्षित रहने का हक है? इसके लिए सुगम्यता हमें राह दिखाती है। इसलिए सोचो कि क्या सभी स्कूल, अस्पताल, पार्क, भवन, रेलवे स्टेशन, हवाई अड्डे, बस, बाजार, कंप्यूटर, टीवी, वेबसाइट आदि सुगम्य हैं? यदि यह सब सुगम्य हो जाए तो सबके लिए कितना अच्छा होगा।
सभी बच्चे उत्तर देते हैं।
जी हाँ मैडम।
दूसरे चित्र में बच्चे और मैडम दिखाए गए हैं, जिसमें सभी सुगम्य जगहों जैसे सुगम्य शौचालय, सुगम्य बस, सुगम्य विद्यालय भवन और सुगम्य पीने के पानी के प्रबंध के बारे में सोच रहे हैं। तीसरे चित्र में मैडम और बच्चे आपस में बातचीत कर रहे हैं। मैडम कह रही हैं,
तो बच्चों, कौन-कौन सुगम्यता के संदेश का प्रसार करना चाहेगा और सुगम्यता योद्धा बनना चाहता है? अभी बस शुरुआत हुई है। बहुत कुछ किया जाना बाकी है। हमें साथ आना होगा।
प्रिया कहती है।
मैं सुगम्यता योद्धा बनूँगी। मैं समझ गई कि मम्मी मुझे सुबह क्या बताना चाह रही थी।
अब मैं सुगम्यता के महत्व के बारे में सबको और अपने दोस्तों को भी बताऊँगी।
माया कहती है।
हम इस संदेश को फैलाएँगे।
रोहन और बाकी बच्चे कहते हैं।
हम
हम
हम सुगम्यता
सुगम्यता
सुगम्यता योद्धा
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 बनेंगे।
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 चिंगारी सुलग चुकी थी। प्रिया और उसके दोस्त तो अपने सुगम्यता अभियान को अपने परिवेश तक पहुँचाने के लिए योजना बनाने में लगे हैं। साथियों, आपको भी हाथ मिलाना होगा और सुगम्य भारत अभियान के लिए सुगम्यता योद्धा बनना होगा।